Characteristics of elementary learners, हम यहाँ ये देखना चाह रहे हैं कि एलिमेंट्री स्टूडेंट्स जो हैं उनकी क्या ऐसी डिमांड्स हैं कि वो मॉरल वैल्यूज़ जो हैं उसको किस तरह से अपनी पर्सनैलिटी में स्ट्रांगली डेवलप कर सकते हैं। तो अब एलिमेंट्री स्टेज पे बच्चे इस स्टेज पे पहुंच जाते हैं जिसमें अपने आप को किसी दूसरे की जगह पे रख के उसकी मिजरीज़ को जो है वो फील कर सकते हैं। यहाँ पे हम बच्चों को स्टोरीज़ के थ्रू, अपनी मॉडलिंग के थ्रू सिखा रहे हैं कि आपको दूसरों का ख्याल करना चाहिए। तो यहाँ पे बच्चे किस तरह से ख्याल करेंगे जब उनके सामने स्ट्रॉन्ग मॉडल्स होंगे और उसके साथ ही जब वो स्टोरीज़ के मॉरल्स को भी आप उसके साथ डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पे आके बच्चे जो हैं, अब आप जब उनको मिसाल देंगे कि आपको पता है अगर आप उसकी जगह पे हों तो आप किस तरह से फ़ील करेंगे, यानी ये कंपैरिजन जो है वो आप बच्चे को दिखा रहे हैं और बच्चा आपकी बात को बड़े गौर से सुनता है और उसको समझ आ रही है कि जो आप कह रहे हैं आप ठीक कह रहे हैं। यहाँ पे मैं एक मिसाल अभी छोटी सी दूंगी कि हम बच्चे आपको देख रहे हैं कि आप मॉरल वैल्यूज़ किस तरह से लोगों के साथ एक्सप्रेस करते हैं और किस तरह से शेयर करते हैं, तो उसका उसका मुज़ाहिरा आप घर के अंदर मुलाजमीन के साथ, अपने हस्बैंड, अपने बच्चों, अपने ससुराल के रिश्तेदार और अपने मदर के साइड के रिश्तेदार, यहाँ से भी बच्चे बड़े कंपैरिजन्स देखते हैं। अगर आप एक फैमिली के साथ डिफरेंटली बिहेव करते हैं, आपके मॉरल रूल्स उनके लिए डिफरेंट हैं और आपके मॉरल रूल्स जो हैं वो आपके अपने इन-लॉज की फैमिली के साथ डिफरेंट हैं, तो बच्चे ये सारी चीज़ें देख रहे होते हैं। उनके अंदर अच्छा और बुरा का जो कॉन्सेप्ट है ये आ जाता है कि जो मेरे फादर की साइड के लोग हैं वो अच्छे नहीं हैं, जो मेरी मदर के साइड के लोग हैं वो अच्छे हैं। तो ये अच्छा और बुरे का जो फ़ैसला करने के लिए आपने बच्चे को ट्रेन करना है, उसके लिए उसको ट्रू मॉडल्स जो है वो पेश करें और तब वो जाके चीज़ों को खुद से सोचेगा, उसके बाद उसका खुद रिज़ल्ट निकालेगा। यहाँ पे फिर children are able to take need as an important reason for kindness. Why should I be kind to that person who was unkind with me? बच्चे बाप से ये सवाल पूछते हैं कि आप जब उसको कह रही कोई बात नहीं, उसने अगर ऐसे कर लिया है तो you need to be kind. तो child will ask why should I be kind because he did not do the good thing with me. तो अब यहाँ लॉजिक के साथ समझा रहे हैं आप, वो अपने घर से है, उसके पेरेंट्स ने उसको नहीं अच्छा ट्रेन किया, हम आपको यहाँ से ट्रेन कर रहे हैं। तो अच्छे और बुरे का फ़र्क उस वक्त ही पता चलता है जब आप गुडनेस दिखाएंगे तो ऑटोमेटिकली वो सोचेगा बच्चा और वो आपके साथ नेक्स्ट टाइम गुड हो जाएगा। नहीं भी होता तो you need to be good all the time, you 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 don't need to adopt the model of that child. So इस वजह से अब बच्चे चूँकि आपसे कंपैरिजन मांग रहे हैं तो यहाँ पे बच्चों को कंपैरिजन रीज़न के साथ आपने देना है। आपने बच्चे को जो है वो बिल्कुल ये नहीं कहना कि आ, मैं चूँकि तुम्हें कह रही हूँ तो तुम्हें इसको फॉलो करना है।
बल्कि बच्चे को ये कहिए कि क्योंकि ये मोरालिटी के अगेंस्ट है, इसके रूल्स ही ये हैं कि हमें इस चीज़ को फॉलो करना है, हमारा दीन भी ये कहता है, हमारे सोसाइटल नॉर्म्स भी ये कहते हैं, so you need to follow all these rules and regulations. तो यहाँ पे अब आगे adults in their world to follow rules which are put in place, failure to do so results in moral ambiguity. वो कहता है जी, अब जैसे छोटी सी एक और मिसाल है, आप कोई मूवी देख रहे हैं, आप अपने बच्चों को कहते हैं आप जाके कमरे के दूसरी तरफ बैठे, मेरी फ्रेंड्स आई हुई हैं और मेरे जो बाकी रिलेटिव्स आए हुए हैं, कज़न्स आए हुए हैं, हम सब बैठ के मूवी देखेंगे, आप बाहर चले जाएं कमरे से। तो देखिए ये एम्बिगिटी है। वो कह रहा है कि जो जो चीज़ मुझे अलाउ नहीं है वो आपको कैसे अलाउ है। तो आपने ये वाला फ़र्क भी देखना है कि घर के अंदर बच्चे को आपने वही वाला मॉडल उसको प्रेजेंट करना है जिसको आपने आप फॉलो करें तो बच्चा भी फॉलो करेगा, जिसको बच्चा फॉलो कर रहा है तो आपको भी फॉलो करना है। मॉरलिटी के रूल्स अलग अलग करके डिफ्रेंशिएट करके बच्चे को ना दिखाएं, जिसकी वजह से बच्चे जो हैं वो फिर कहेंगे कि हम भी जब बड़े होंगे तो हम भी यही करेंगे जो आप कर रहे हैं। तो हम तो सारी ज़िंदगी के लिए बच्चे की डेवलपमेंट कर रहे हैं। इसलिए मैंने देखा है कि ये भी हमारे घरों में कुछ इस किस्म के पैटर्न्स भी हैं कि पेरेंट्स को कोई चीज़ अलाउ है तो बच्चों को अलाउ नहीं है, जो बच्चों को अलाउ है वो पेरेंट्स कहते हैं जी हम आपके साथ, चूँकि आप बच्चे हैं आप कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते। मेरा ख्याल है कि मॉरल वैल्यूज़ की जो डेवलपमेंट है उसके लिए आपको जो पेरेंट्स हैं उनको अपने ऊपर भी वो रूल्स जो हैं वो लागू करने चाहिए और अपने बच्चों को तभी जाके वो कहेंगे कि चूँकि देखें हमारे पेरेंट्स जो हैं वो नहीं कर रहे तो हम क्यों करें ऐसा। लेकिन अगर आपने अपने लिए अलहदा से मॉरल रूल्स रखे हैं, बच्चों के लिए अलहदा से रखे हैं, तो चिल्ड्रन विल बी कंफ्यूज्ड और फिर वो उसको जो है सोच लेंगे कि अभी तो हम नहीं कर सकते, जब हम बड़े होंगे आपके जितने तो हम भी ये काम करेंगे। So it is very important to just create the very firm model of moral morality in front of your children.